हेलो एवरीवन, आज हम लोग उत्तक यानी Tissue के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आपको पता होगा कि हम लोग खान सर के नोट्स को एक्सप्लेन कर रहे हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कर दे, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन भी समय पे मिल जाए। साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट बिल्कुल करें। और अगर और भी किसी टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताएं, जिससे कि हम लोग किसी और टॉपिक या किसी और बुक को एक्सप्लेन कर पाएँ। तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, उत्तक यानी इंग्लिश में इसको क्या बोला जाता है, Tissue. अब देखिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए, समान कोशिकाओं के समूह को कहा जाता है उत्तक कहते हैं। यानी समान कोशिकाएं, यानी एक दो तीन चार अलग अलग टाइप का जो कोशिका है, यानी एक टाइप का कोशिका का बात किया जा रहा है, एक टाइप का कोशिका है उसका एक समूह यानी एक ग्रुप है, उसको क्या बोला जाएगा, उत्तक कहा जाएगा। अलग अलग कोशिकाओं के ग्रुप को नहीं, एक तरह के कोशिकाओं का जो ग्रुप है उसको बोला जाता है उत्तक यानी Tissue. उत्तक का अध्ययन उत्तक विज्ञान या औतिकी यानी हिस्टोलॉजी कहलाता है, याद रखना है। उत्तक का अध्ययन क्या कहा जाता है, उत्तक विज्ञान या औतिकी या हिस्टोलॉजी कहलाता है। हिस्टोलॉजी के जनक मार्सेलो मेलिपिगी थे को कहा जाता है। हिस्टोलॉजी के जनक किनको को कहा जाता है, तो मार्सेलो मेलिपिगी को कहा जाता है। देखिए, अगर सबसे पहले उत्तक का विकास यानी सेलिटेंड्रा संघ के जीव यानी जिसको कहा जाता है हाइड्रा जेलीफिश में हुआ था। अगर सबसे पहले अगर उत्तक का विकास पूछ ले कहाँ किसमें हुआ था, तो सेलिट्रेड्रा संघ का जो जीव था, एक सेलिटेड्रा टाइप का अलग-अलग टाइप में रहता है, वो सेलिटेड्रा संघ का जीव था, उसी में हाइड्रा जेलीफिश में हुआ था। तो उत्तक के अगर प्रकार के बात करें तो उत्तक के प्रकार देखिए यहाँ पे आपको दिया हुआ है उत्तक का प्रकार, यानी कौन-कौन से। पहला होता है पेशीय, जिसको मस्कुलर Tissue बोला जाता है। दूसरा होता है तंत्रिका उत्तक, जिसको न्यूरॉन Tissue बोला जाता है। तीसरा होता है संयोजी उत्तक, जिसको कनेक्टिंग Tissue बोला जाता है। और चौथा होता है उपकला उत्तक यानी एडिपोज, उसको क्या बोला जाता है, एपिथेलियम Tissue बोला जाता है। तो उत्तक कितने प्रकार के हो गए, चार प्रकार के, पेशीय, तंत्रिका, संयोजी और उपकला उत्तक या एडिपोज। इंग्लिश में बोले तो muscular tissue, neuron tissue, connecting tissue और एपिथेलियम Tissue के बारे में बात करें। अब देखिए हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे पेशीय उत्तक या मस्कुलर Tissue. देखिए पेशीय उत्तक यानी मस्कुलर Tissue, इस उत्तक में से शरीर के सभी मांसपेशियां बनी होती है। यानी पेशीय जो उत्तक हैं, मस्कुलर Tissue है, इसी से शरीर के सभी मांसपेशियां क्या होती है, बनी होती है। यह शरीर की रक्षा प्रदान करता है। शरीर को अगर कौन प्रोटेक्ट करता है तो कौन, मस्कुलर Tissue प्रोटेक्ट करता है। इसे संकुचनशील यानी इसको कॉन्ट्रैक्टिल Tissue कहा जाता है। अब देखिए इसको संकुचनशील या कॉन्ट्रैक्टिल Tissue इसलिए कहते हैं क्योंकि ये कहीं ना कहीं हमारे बॉडी से बहुत अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट रहता है, यानी कॉन्टैक्ट रहता है। इस उत्तक की कोशिका लंबी होती है। इस उत्तक की कोशिका क्या होती है, लंबी होती है तथा इन कोशिकाओं में एक तरल पदार्थ भरे रहते हैं। यानी इतने जो कोशिका हैं उसमें क्या भरा रहता है, तरल पदार्थ, लिक्विड भरा रहता है। अब इस तरल पदार्थ को सार्कोप्लाज्म कहते हैं। इस जो तरल पदार्थ है इसको क्या बोलेंगे? सार्कोप्लाज्म बोलेंगे। मानव में अगर कुल उत्तक मांसपेशियों की बात की जाए तो कितना है? 639 यानी छह सौ उनचालीस मांसपेशियां पाई जाती हैं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, यानी कुल कितनी मांसपेशियां, तो छह सौ उनचालीस मांसपेशियां पाई जाती है। इस उत्तक से क्या पेशीय उत्तक है, इससे सभी मांसपेशियां बनी होती है। तो टोटल मांसपेशियों की संख्या बताई जा रही है, ना कि उत्तक की। मांसपेशियों की संख्या क्या बताई जा रही है? 639 मांसपेशियां पाई जाती है। अब देखिए दूसरा क्या है, जिसको बोला जाता है तंत्रिका उत्तक। तंत्रिका उत्तक जिसको न्यूरॉन Tissue बोला जाता है। देखिए इस उत्तक में मस्तिष्क, एक होता है स्पाइनल कॉर्ड जिसको हिंदी में बोला जाता है मेरुरज्जु, तथा सभी तंत्रिका यानी नर्वस सिस्टम इसी के बने होते हैं। यानी तंत्रिका उत्तक के ही क्या न्यूरॉन टिश्यूज के ही क्या बने होते हैं, मस्तिष्क, मेरुरज्जु और सभी तरीके के तंत्रिका यानी नर्वस बने होते हैं। यह सूचनाओं का आदान प्रदान करता है। यानी अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि सूचनाओं को आदान प्रदान करने वाला कौन है, उत्तक है, कौन सा Tissue, तो आपको याद रखना है न्यूरॉन Tissue या तंत्रिका उत्तक। अब इस उत्तक में कोशिका विभाजन नहीं होता है। कोशिका विभाजन किस में नहीं होता है? तो तंत्रिका उत्तक में नहीं होता है, याद रखना है। अब देखिए संयोजी उत्तक जिसको कनेक्टिंग Tissue बोला जाता है, यह उत्तक शरीर के विभिन्न अंगों को आपस में जोड़ने का काम करती है, यानी संयोज करेगा, कनेक्ट करेगा। कौन सा Tissue? तो संयोजी या कनेक्टिंग Tissue. शरीर के अलग-अलग अंगों को आपस में जोड़ने का काम कौन करेगा? तो संयोजी ऊतक। जैसे कि अस्थि को एक दूसरे अस्थि से जोड़ने का काम, रक्त को एक दूसरे रक्त को जोड़ने का, लासिका को एक दूसरे लासिका से जोड़ने का काम कौन करेगा? कनेक्टिंग Tissue ही करेगा। अच्छा, यहाँ पे देखिए नोट, रक्त तरल संवहन ऊतक की बनी होती है। देखिए रक्त जो है, रक्त तरल संवहन, लिक्विड, लिक्विड संवहन यानी कह सकते हैं लिक्विड, आ, क्या सन, जो उत्तक होते हैं उसी उस संवहन ऊतक की बनी होती है, तथा यह शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। याद रखना है आपको, तरल संवहन ऊतक की बनी होती है और ये क्या करता है, शरीर के टेम्परेचर को क्या करता है, मेंटेन करके रखता है। जैसे कि बोन सॉलिड कनेक्टिंग टिश्यूज की बनी होती है। बोन किसकी बनी होती है? तो सॉलिड कनेक्टिंग Tissue की। ब्लड किसकी बनी होती है? तो तरल संवहन ऊतक की। याद रखना है, तरल संवहन ऊतक की कौन? तो आपको याद रखना है ब्लड बना हुआ रहता है, यानी रक्त बना हुआ होता है। अब देखिए चौथा है उपकला या एडिपोज ऊतक। देखिए उपकला या एडिपोज ऊतक क्या होता है, जिसको एपिथेलियम Tissue बोला जाता है। इससे त्वचा का बना होता है। इससे कौन क्या बना होता है? त्वचा बना होता है। शरीर की आंतरिक अंगों की बाहरी परत, आंतरिक जो अंग है बॉडी, जैसे मान लीजिए बॉडी का एक पार्ट हो गया, अब इसमें का आंतरिक अंगों की बाहरी परत यानी जो बाहरी परत होगा इसी ऊतक की बनी होती है। आंतरिक अंगों की बाहरी परत किससे बनी होती है? तो आपको उपकला या एडिपोज ऊतक की बनी होती है।
आगे बढ़ते हैं। यह वसा संग्रह तथा ऊतकों के बीच के स्थान को बढ़ता है, यानी वसा का संग्रह करना या ऊतकों के बीच का स्थान, यानी कौन भरेगा? एपिथेलियम Tissue भरेगा। बुढ़ापे में वसा की कमी के कारण चेहरे में झुर्रियां पड़ जाती है। बुढ़ापे में वसा की कमी हो जाती है, इसके कारण चेहरे में झुर्रियां पड़ जाती है, यानी एपिथेलियम Tissue जो है एक दूसरे से कनेक्ट वो नहीं कर पाता है। वसा हमें चोट लगने से बचाता है। जो फैट हमको चोट लगने से क्या कौन बचाता है? तो फैट बचाता है। वसा बहुत हल्का होने से ज़्यादा जगह घेरता है। देखिए वसा जो है सबसे पहले बहुत हल्का होता है, इसके कारण जगह को ज़्यादा घेरता है। महिलाओं में वसा पुरुष की तुलना में अधिक होता है, यानी जो फीमेल हैं, फीमेल में कहीं ना कहीं मेल के कंपैरिजन में देखा जाए तो फैट परसेंटेज क्या होता है, ज़्यादा होता है। पुरुषों में वसा कम होने से उनका शरीर गठीला होता है। देखिए पुरुष में अगर बात करें मेल में तो फैट कम होने के कारण शरीर क्या हो जाता है, एकदम सॉलिड बनता है, याद रखना है। देखिए वन लाइनर क्वेश्चन है थोड़ा सा, इसको भी आप लोग रिपीट कर लीजिए, जिससे कि आपका ये कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, रिवाइज होगा। अगर कोई स्किप करके वीडियो देखना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कोई रोक टोक नहीं है। वैसे वन लाइनर अगर आप देखते हैं वीडियो को तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। देखिए कोशिकाओं का वह समूह जिसकी उत्पत्ति संरचना कार्य समान हो उत्तक कहलाते हैं, यानी कोशिकाओं का वह समूह यानी ग्रुप ऑफ कोशिका जिसकी उत्पत्ति क्या संरचना कार्य समान हो उत्तक कहलाता है। याद, ऊतकों का अध्ययन किया जाता है किसमें, हिस्टोलॉजी में। ऊतकों का अध्ययन किसमें किया जाता है, हिस्टोलॉजी, पहले बात कर चुके हैं। जंतु ऊतक कितने प्रकार के होते हैं, तो चार, याद रखना है। एपिथेलियम यानी आपको ऊतक याद रखना है, पेशीय ऊतक याद रखना है, संयोजी ऊतक और तंत्रिका ऊतक, चार तरीके के होते हैं जो कि हमने पढ़ाया। दो या दो से अधिक ऊतकों को जोड़ने का कार्य कौन सा ऊतक करता है, तो संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक क्या करता है, दो से अधिक या दो, दो या दो से अधिक ऊतकों को जोड़ने का काम करता है। जैसे कि रक्त ऊतक को एक दूसरे में जोड़ेगा, लिगामेंट, कार्टिलेज हो गया, ये सब क्या है, एक दूसरे को जोड़ने में काम करता है। जंतु की बाहरी भीतरी स्वतंत्र सतह पे कौन सा ऊतक पाए जाते हैं, यानी जंतु के बाहरी हो, भीतरी हो या स्वतंत्र सतह पर कौन से ऊतक पाए जाते हैं, तो उपकला ऊतक पाए जाते हैं। मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती है, तो 639 पाई जाती है। मांसपेशियों की बात की जाए तो 639 याद रखना है। शरीर में होने वाले सभी प्रकार की अनैच्छिक हो गया या ऐच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित कौन करता है, तो तंत्रिका ऊतक करता है। यानी अनैच्छिक हो गया या ऐच्छिक क्रिया हो गया, जो हम लोग नहीं चाहते वो और जो हम लोग चाहते हैं वैसा क्रिया कौन नियंत्रित करता है, तो तंत्रिका ऊतक करता है। तंत्रिका ऊतक में न्यूरॉन्स या न्यूरोग्लिया जैसे दो विशिष्ट प्रकार की कोशिकाओं द्वारा निर्मित होती है। यानी तंत्रिका ऊतक में न्यूरॉन्स एवं न्यूरोग्लिया जैसे दो विशिष्ट प्रकार की कोशिकाओं द्वारा क्या होती है, निर्मित होती है। तो ये था आपका ऊतक वाला टॉपिक जो कि मैंने कवर करवा दिया। अब अगला टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे पेशीय की नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। इसका हमने क्या पूरा प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, तो आप जाके वीडियो में देख सकते हैं प्लेलिस्ट वाले में। यानी अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि हम लोग का मोटिवेशन भी इंक्रीज होता है कि लोगों का विश्वास बढ़ रहा है। साथ ही कमेंट में अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं, जिससे कि हम उस प्रॉब्लम को क्या सही करने का वीडियो में ट्राई करेंगे। चलिए जब तक के लिए जय हिंद और मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में।